हेलो ट्रेडर्स, एसबीआई को कल हमने आप लोगों को ट्रेड करने के लिए दिया था। सेम लेवल से एसबीआई को आज के दिन हमने ट्रेड किया है। कैसे हम लोग एंट्री एंड टारगेट्स आइडेंटिफाई करेंगे, इस एक चीज़ को आज की वीडियो में हम बहुत अच्छी तरह से क्लियर करने की कोशिश करेंगे। वीडियो को देखिएगा, अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा। Target आइडेंटिफिकेशन को और हम लोग कैसे मजबूत कर सकते हैं, बेहतर Target कैसे निकाल सकते हैं, इस एक चीज़ को समझाने की कोशिश करेंगे। सो, आगे बढ़ते हैं आज की वीडियो में। कल जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था बालकृष्णा इंडस्ट्रीज़, बालकृष्णा में देखिए फिबोनाची के अकॉर्डिंग हमने 2025 का लेवल निकाला था। कल का वीडियो अगर नहीं देखा तो आप लोग उसको देखिए, काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें हमने उसके अंदर बताई हैं। 2025 का कल का जो हमारा ट्रेड था, शायद उसके अंदर हमने 10 या ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास का प्रॉफिट निकाला था। और ये जो लेवल था ना 2025 का, ये कल के ही ट्रेड का निकाला हुआ है। आज के दिन देखिए मार्केट ने उस लेवल पर किस तरह की परफॉर्मेंस दिखाई है। ओपनिंग ऊपर, क्लोजिंग नीचे, एक Retracement, प्राइस पूरे दिन 2025 के नीचे। इस वजह से ही हमने 2025, क्योंकि Target जो हमने बुक किए थे 2020 के पास अपने Target हमने शायद बुक कर लिए थे, लेकिन जो एक्चुअल Target था वो 2025 का था। 2025 पर देखिए आज सिग्निफिकेशन बन चुका है। सो ये कुछ इंपॉर्टेंस होते हैं, ये किसी Indicator से नहीं आया, ये किसी शॉर्टकट से नहीं है, ये जस्ट डे टाइम फ्रेम पर आप रीडिंग करो या लोअर टाइम फ्रेम पर रीडिंग करो तो इस तरह के लेवल बहुत आसानी से आप निकाल सकते हो। अब जैसे एसबीआई है, एसबीआई के अंदर हमने क्या बोला था कल आप लोगों से कि इसके अंदर एक रेड कैंडल फॉर्म होगी। कुछ नहीं करके सिर्फ एक एरिया हम आपसे बोलेंगे मार्क करने के लिए, वो भी जस्ट 915 का आप लो मार्क कर दो, सिर्फ लो मार्क कर दिया। अभी 915 का लो मार्क करके क्या मॉर्निंग का ये जो स्विंग बना हुआ है, एक इसका लो है और एक हाई है, 915 का लो और ये हाई, क्या लो एंड हाई से आज का Target हम लोग रिकग्नाइज कर सकते हैं? एक टूल फिबोनाची, फिबोनाची का आप यूज़ करो और जस्ट मॉर्निंग का जो सबसे पहला आपका स्विंग बना हुआ है, जैसे कि 915 का हम हाई ले लेते हैं, हमने इसको मार्क कर लिया। देखिए यहाँ पर कुछ एक लेवल हमारे निकला है। सबसे पहला जो Target आइडेंटिफाई हम कर सकते हैं वो ये वाला पॉइंट होगा, सेकंड ये वाला पॉइंट होगा। इसके अलावा फिबोनाची को चलिए हम रिमूव कर देते हैं, क्योंकि क्लास वगैरह में जब हम डिस्कस करते हैं तो फिबोनाची के साथ एक दो टूल्स और हैं प्राइस एक्शन के, जो कि इसके साथ में हमको ऐड ऑन करने पड़ते हैं। लेकिन नेकेडली अगर हम फिबोनाची का भी यूज़ करते हैं ना तो बहुत अच्छी तरह से हम टारगेट्स को आइडेंटिफाई करेंगे। अब देखिए एक तो चीज़ ये Target आइडेंटिफिकेशन की होगी, दूसरा Retracement के लिए कैसे फिबोनाची का यूज़ हो रहा है। आप 0.5 या 0.6 का ये लेवल देखिए, इसको और ज़्यादा साफ कर देते हैं। यहाँ पर Retracement के कुछ जोन बने हुए हैं, 0.5, ये 0.5 और ये है मेरा 0.6। प्राइस नीचे की तरफ गया, एक Retracement देखिए इसके अंदर आई और प्राइस एग्जैक्ट हमारे रेजिस्टेंस एरिया से वापस डाउन साइड की तरफ गया और इसने 915 का लो ब्रेक कर दिया। हमने क्या किया आज के दिन में, अच्छा एंट्री वगैरह को बाद में लेंगे, पहले एक काम करते हैं, जिस जगह पर भी आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो, देखिए एक चीज़ हम आपको बताते हैं, एंट्री अगर हमें करनी है किसी भी स्टॉक में, किसी भी स्टॉक में, तो एक तो ये पॉइंट हो गया, ये पॉइंट इन द सेंस कि जिस जगह पर आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, ये वाला एरिया हमें यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। हम ये मान करके चलते हैं, अगर हमें एग्जीक्यूशन करना है, एंट्री लेनी है, तो हम यही मान करके चलते हैं ना कि प्राइस यहाँ से मेरा नीचे की दिशा में गिर जाएगा या इस जगह से प्राइस हमारा ऊपर की दिशा में चला जाएगा। तो क्या हमारी ये ड्यूटी नहीं बन रही है कि जिस लेवल पर आज हम रिस्क लेना चाहते हैं, क्या प्रीवियस में मार्केट ने उसी लेवल से कुछ रिजेक्शंस रिएक्शंस दिखाए हैं या नहीं दिखाए हैं? एक बार हम ये भी चेक कर लें। ऐसा ही नहीं है सिर्फ कि हमने 915 का लो मार्क कर लिया और जस्ट 915 के नीचे जैसे ही प्राइस निकला हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। 915 तो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन क्या कल परसों उसके एक दिन पहले या उसके दिन पहले मार्केट इस जगह पर आ करके कुछ रिएक्शंस उसने दिखाए हैं या नहीं दिखाए हैं? इसका ये भी मतलब नहीं कि आज की 915 का लो ये बना है तो कल की 915 का लो भी यही है, नहीं। अगर हम आज की 915 के लो के नीचे अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाहते हैं तो कल आज की 915 का लो का जो प्राइस हमारा वो जस्ट इमेजिन 527 है, तो क्या 527 से एसबीआई ने पीछे भी कोई मूवमेंट दिखाया है बड़ा या नहीं दिखाया? अब जैसे एसबीआई को हम मार्क कर लेते हैं, चलिए हमने इसमें सिर्फ क्या करते हैं कि लो मार्क कर लेते हैं, कुछ नहीं करके सिर्फ आप इस एक चीज़ को देखिए कि 915 की इस कैंडल ने कितना अच्छा रेजिस्टेंस या सपोर्ट दिखाया। पीछे के भी लेवल्स आप देख सकते हो, जैसे कि ये देखिए जब जब मार्केट उस जगह पर आई है इसके अंदर मूव्स हुए हैं, वापस से प्राइस ने आपके लेवल को नीचे की तरफ ब्रेक कर दिया, फिर से देखिए वहीं से नीचे की तरफ गिरी है, अगेन यहाँ से नीचे की दिशा में गिर गई। क्या हम ये मान सकते हैं कि आज अगर मार्केट स्ट्रांग है तो ये या तो ये यहाँ से ऊपर की तरफ चली जाए, या फिर अगर इसने सपोर्ट ब्रेक की एक भी नीचे की तरफ, तो क्या ये ट्रेड एग्जीक्यूट करने की एक सही जगह बन सकती है या नहीं बन सकती है? यहाँ पर भी देखिए सेम लेवल पर आ जाने के बाद में मार्केट ने क्या दिखाया है, एक up move, up side, again देखिए एक फेक ब्रेकआउट और फिर से अप साइड का मूव, ये बनता है एक सपोर्ट एरिया। तो कोई भी ट्रेड अगर हमें एग्जीक्यूट करना है, ए टू जेड कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करना है ना, एक अपने लिए एक ऐसी लाइन निकाल लीजिए, मार्क करके रख लीजिए। टेक्निकली ये सारी चीज़ें करना बहुत आसान होता है, बस उसके ऊपर थोड़ी बहुत प्रैक्टिस चाहिए होगी। तो अभी चलिए सबसे पहले ट्रेड के ऊपर अपना ट्रेड बुक देख लेते हैं और इसके बाद में आगे का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। जैसे एस्प्रेसो है, तो यहाँ पर लॉगिन कर लेते हैं हम लोग जल्दी से, प्री लॉगिन है शायद, okay. And position book open करेंगे। ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है eleven thousand six hundred and ninety five rupees का प्रॉफिट है, थ्री फिफ्टी के अराउंड समथिंग अपनी ब्रोकरेज कट होगी। सो कुल मिलाकर के इलेवन थाउजेंड प्लस के अपना आज का प्रॉफिट होगा, विच इज़ इनफ. एक हैंडसम प्रॉफिट है इंटरडे सेशन, इंटरडे सेशन के अकॉर्डिंग। सिर्फ एक ही ट्रेड एग्जीक्यूट किया एस बी आई का। बाकी और भी ट्रेड स्टॉक्स थे जो कंफर्मेशन दे रहे थे, एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं इसको। परफेक्ट, इलेवन थाउजेंड के अराउंड का प्रॉफिट है। अभी एक एक चीज़ समझेंगे इसकी, कुल मिलाकर के जो as a indicator, as a indicator हम लोग कैसे entry, stop loss and target वगैरह को कैसे निकाल सकते हैं, बहुत ईजी काम हो जाता है फिबोनाची के थ्रू अगर हम लोग करते हैं तो। ओवरऑल जो हमारी आज की क्वांटिटीज़ को भी एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। क्वांटिटीज़ हमारी थ्री थ्री नाइन जीरो की क्वांटिटीज़ थी। Entry, stop loss and target point आपके सामने, और टाइम वगैरह भी हमने शो कर दिया। लास्ट वीडियो में किसी ने कमेंट किया था कि टाइम क्यों शो नहीं कर रहे हैं, वो मेरा अपना पर्सनल रीज़न है। अधिकतर वीडियोज़ में हम टाइम शो नहीं कर रहे हैं, वो मेरा, हमें, हमें नहीं अच्छा लगता टाइम शो करना। सो ठीक है, वापस से स्टार्ट करते अपना वीडियो। एक एक चीज़ समझने की कोशिश कीजिएगा, जो भी बातें हम बता रहे हैं, जो समझा रहे हैं ना, उसको लाइव मार्केट में अप्लाई करो। हंड्रेड एंड वन परसेंट वो सारी चीज़ें काम करती हैं। थैंक्स। ट्रेड एनालिसिस स्टार्ट करें उससे पहले ये तीन चीज़ें हैं जो कि हम लोग देखेंगे। जैसे कि फिबोनाची को एज ए Indicator अगर हमें यूज़ करना है तो हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। सभी इंडिकेटर्स का अपना अलग अलग काम होता है। इंडिकेटर्स में अगर हम आ जाएं तो एडीएक्स है। एडीएक्स हमें क्या दिखा देता है कि मार्केट हमारी साइडवे है या फिर उसके अंदर मूवमेंट हो सकता है या नहीं हो सकता है। एडीएक्स कहीं ना कहीं हमें इंडिकेट करने की कोशिश करता है। हाँ, हम उसको समझ कैसे रहे हैं। नेकेडली अगर हम एडीएक्स का यूज़ करेंगे तो बहुत बार होगा कि फिर आप फेल हो जाओगे। एडीएक्स के साथ साथ हमें उसके अंदर प्राइस एक्शन एंड वॉल्यूम्स को ऐड कर देते हैं ना, तो आप ये समझ लीजिए हंड्रेड परसेंट तो नहीं लेकिन एट्टी परसेंट आपको मार्केट का एक ट्रेंड समझ में आ जाएगा। फिबोनाची के थ्रू हम लोग एंट्री निकाल सकते हैं, Retracement निकाल सकते हैं, Target पॉइंट निकाल सकते हैं। कैसे? इसके अंदर एंट्री करने का जो सबसे अच्छा पॉइंट होता है, सबसे अच्छा पॉइंट वो क्या है, ये वाला एरिया। इसके बाद में 0.6 एंड 05, 0.5, ये तीन पॉइंट्स हैं। Target निकालना है एक एरिया से चल के प्राइस इस एरिया तक और इस वाले पॉइंट से चल के प्राइस इस पॉइंट तक, ये टारगेट्स होते हैं। अभी देखिए कुछ नहीं करके सिंपली सारी मार्किंग्स हम कर देते हैं डिलीट। हम लोग चलेंगे एसबीआई के चार्ट पर और एसबीआई के चार्ट पर देखेंगे कि फिबोनाची को कैसे हम लोग यूज़ कर सकते हैं। हमने कल के वीडियो में क्या बताया है, फर्स्ट स्विंग को कैसे हम लोग मार्क कर सकते हैं। कल के वीडियो का नहीं देखा ना तो उसको देख लीजिएगा। कल के वीडियो में हमने बताया था कि फर्स्ट स्विंग को मार्क करने के बाद में जैसे हमने इसको मार्क कर लिया, एक होता है ट्रेंड बेस्ड और ये है अपना नॉर्मल फिबोनाची। तो इसके अंदर अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो देखिए इस जगह पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया और अभी हमने जैसा बताया कि प्राइस ने पिछले लेवल पर कितना अच्छी तरह से सपोर्ट लिया है। तो एक चीज़ तो ये क्लियर है कि प्राइस एक्शंस के थ्रू हमें ये समझ में आ रहा है कि अगर हमें एंट्री लेनी है तो हम इस लाइन के पास अगर ट्रेड अपना एग्जीक्यूट करें तो और भी अच्छी बात है। हायर टाइम फ्रेम पर भी हमने कल आपको बोल दिया था कि इसके अंदर रेड कैंडल ही फॉर्म होगी। ट्रेंड तो हमें कल से ही आइडेंटिफाई था कि शॉर्ट सेलिंग ही करनी, बाई हो रहा है, बाई हो रहा है तो होने दो, हमें फिर उससे मतलब नहीं है। तो 915 के नीचे जैसे ही प्राइस निकला, यहाँ पर प्राइस क्या करके आ रहा था, अपना एक Retracement कंप्लीट करके आ रहा है। अगर हमें शॉर्ट सेलिंग करनी है, शॉर्ट सेलिंग करनी तो इसका मतलब कि प्राइस फिर ऊपर जाने में प्रॉब्लम होगी ना उसको। इतना बड़ा एक रिजेक्शन आया 930 की कैंडल पर, उसके बाद में जो इसके पहले रिजेक्शन आया 920 की कैंडल पर, क्या है ये, कहीं ना कहीं ट्रैप करने की कोशिश की जा रही है ना कि प्राइस ऊपर की तरफ जाएगा, बाई कर लो, ऊपर की तरफ जाएगा फिर से बाई कर लो, गया ना स्टॉप लॉस। ये जो जोन बनते हैं ये कुछ स्टॉप लॉस हंटिंग के जोन है, जैसे ये वाले, इसके बाद में 920 की कैंडल का लो, ये स्टॉप लॉस हंटिंग का जोन है। देखिए प्राइस कितनी देर तक उस जगह पर रुका रहा है, फंसा रहा है। यहाँ पर कोई एक्शन नहीं करना होता, कोई एक्शन नहीं। अगर आप यहाँ पर कोई एक्शन करोगे ना तो बहुत ज़्यादा, अगर ट्रेंड आइडेंटिफाई नहीं है तो कोई एक्शन नहीं करना है, फंसोगे आप। आपको लगेगा कि नहीं ये पिन बार बनी है, इसके नीचे हमारा स्टॉप लॉस है, प्राइस देखना भी यहाँ से ऊपर ही भाग जाएगा, बहुत बार भाग जाएगा, लेकिन ज़्यादातर स्टॉप लॉस जाएगा। ज़्यादातर आप देखोगे कि आपका स्टॉप लॉस जाएगा।
तो कहाँ पर हम लोग पिन बार का किस तरह से यूज़ कर रहे हैं? आज की डेट में अगर आप देखोगे तो पिन बार हमारे लिए बहुत अच्छा एक, एक बहुत अच्छा सिनेरियो था। हम सेल करना चाह रहे हो और मार्केट पिन बार बना रही है। मेरे लिए तो अच्छा है ना कि यहाँ पर फिर हमारे लिए सेलिंग खत्म, बाइंग हमको करनी नहीं, तो कुल मिलाकर के फिर एसबीआई को हम ट्रेड ही नहीं करेंगे। तो जब ये पिन बार बनी तो मेरे लिए अच्छी बात थी कि हो सकता है फिर आज के दिन हम सेलिंग नहीं करेंगे और बाई तो हमें करनी ही नहीं है। इसका ये मतलब नहीं कि पिन बार बनी तो अब हम अपना ट्रेंड चेंज कर देंगे या फिर हमारा जो मानसिकता है सेल करने की वो हम चेंज करके भी बाइंग में कन्वर्ट कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं, माइंडसेट भी चेंज नहीं होगा, हमें करना सेलिंग ही है। तो ये पिन बार बन गई, अच्छी बात है। अब अगर ये पिन बार बनने के बावजूद भी मार्केट नीचे आ रही तो आप समझिए क्या हो सकता है। बहुत अच्छा मौका आपके पास रहेगा उनका स्टॉप लॉस लेने के लिए जिन्होंने यहाँ पर बाई कर रखा है। तो जैसे ही मार्केट 915 के नीचे आए, जैसे ही मार्केट 915 के नीचे आकर के इसने क्लोजिंग की ना, कंफर्मेशंस हो गए थे कि यहाँ से अब हम लोग शॉर्ट सेलिंग कर सकते। हमने इसलिए क्या किया कि स्टॉप लॉस को इस ब्लैक वाली कैंडल के ऊपर ले जाकर के रख दिया। फिर से हम बोल रहे हैं इसके लिए आपका स्टॉक सिलेक्शन और ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन ज़रूरी है। अब यहीं पर अगर हम कहें कि हमें बाई भी करना है सेलिंग भी करनी तो क्या करेंगे, फिर तो फिर तो गड़बड़ हो जाएगा ना। एंट्री इस जगह पर और स्टॉप लॉस जस्ट हमने इस ब्लैक वाली कैंडल पर, आप देखोगे ना तो इसके अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं। प्राइस को अगर ऊपर की तरफ जाना है तो फिर यहाँ पर स्टॉप लॉस लेने पड़ेंगे क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने शॉर्ट सेलिंग कर रखी है। ऊपर जाएगा स्टॉप लॉस लेगी मार्केट फिर से ऊपर की तरफ जाएगी क्योंकि सेलिंग हैवी वॉल्यूम में हुई है। तो यहाँ पर जितने भी ट्रेडर्स या कहें कि ऑपरेटर्स बैठे हैं वो इतनी आसानी से स्टॉप लॉस हिट होने नहीं देंगे अपना। ये वाली कैंडल हमें मॉर्निंग की सबसे मजबूत कैंडल लगी कि जहाँ पर हम लोग अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। प्राइस एक्शन के थ्रू एक तो चीज़ क्लियर है ना कि एंट्री लेनी है तो यहीं पर लेनी है क्योंकि ये स्विंग है। अब अगर इस स्विंग के पास में प्राइस अगर अप साइड की तरफ जा रहा है तो चला जाए, अदरवाइज अगर नीचे गिरना तो फिर हम यहाँ से शॉर्ट सेलिंग कर देंगे। यहाँ पर हमें मिल गए रिट्रेसमेंट्स। यहाँ पर देखिए ये कुछ गोल्डन लेवल्स होते हैं जैसे कि 0.6, 0.5। देखिए प्राइस उसी जोन से आपका रिजेक्ट होने लगा, नीचे नीचे नीचे। और जैसे ही प्राइस ने मॉर्निंग में अपना पहला स्विंग ब्रेक किया, हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया Retracement पर। आप चाहो तो यहाँ पर भी ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। बालकृष्णा का कल का ट्रेड देखना आप, ये जो स्विंग है ना, सबसे पहला स्विंग, ये स्विंग ब्रेक होने से पहले ही हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया था यहाँ पर, क्योंकि फिर यहाँ से सपोर्ट्स ब्रेक होने लग गए थे और प्राइस अपने रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट कर रहा था। इस वजह से हमने वहाँ पर क्या किया था कि बालकृष्णा में कल के दिन बाई किया था तो अपने सपोर्ट को प्रोटेक्ट कर रहा था और रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा था, हमने उसके अंदर बाइंग कर दी। आप देखोगे कि फर्स्ट स्विंग, जैसे यहाँ पर ये 950 ने स्विंग बनाया ना, वैसे ही कल का फर्स्ट स्विंग वो ब्रेक होने से पहले ही हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया, क्योंकि हमें मालूम है वो रेजिस्टेंस ब्रेक करते हुए लगातार जा रहा है तो प्रोबेबिलिटीज़ बहुत हाई रहती हैं कि जो स्विंग है वो भी ब्रेक हो जाएगा हैवी वॉल्यूम के साथ में। तो यहाँ पर फिबोनाची के थ्रू हमको हमारा पहला स्विंग मिल गया, एंट्री करने के एक पॉइंट मिल गया, और यहाँ से जो Retracement थी 0.5 और 0.6 के पास हम देखने की प्राइस रिजेक्ट हो रहा है नीचे की तरफ, सपोर्ट ब्रेक हो रहा है, आप ट्रेड मार दो। या तो फर्स्ट स्विंग ब्रेक होने का वेट कर लो तब आप यहाँ पर एंट्री ले सकते हो, अदरवाइज जब प्राइस हमारा 0.5 या 0.6 के पास से रिजेक्ट होने लगा और यहाँ पर कोई सपोर्ट ब्रेक होना है, आप यहाँ से एंट्री ले लो।
ये जो Indicator हम बोल रहे हैं ना बार बार, एक्चुअली Indicator नहीं, इसको बहुत अच्छा टूल है जिसका कि प्राइस एक्शन में हम लोग अक्सर यूज़ करते हैं, अक्सर। तो यहाँ से आप इसके अंदर अपनी एंट्री ले, Target सेकंड पॉइंट आता है ना, Target कैसे निकालेंगे। एक लेवल अगर टूटा आपका ये वाला लेवल, तो बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं फिर प्राइस आपका सेकंड लेवल तक आए। मार्केट साइडवे ना हो, क्योंकि अगर साइडवे हो गए तो क्या होगा ना, फिर तो स्टॉप लॉस जाएंगे, आप बाई करो या सेलिंग करो फिर तो ऐसे जाएगा। लेकिन आप देखोगे कि बहुत बार प्राइस ने अगर इस वाले लेवल को वॉल्यूम के साथ ब्रेक कर दिया तो नेक्स्ट Target उसका नेक्स्ट लेवल होगा। और अगर यहाँ से भी प्राइस ने अपने सपोर्ट्स ब्रेक करने स्टार्ट कर दिए तो फिर नेक्स्ट Target इसका अगला लेवल। यहाँ से टारगेट्स निकालते हैं। टारगेट्स में ऐसे नेकेडली नहीं बैठ जाते कि नहीं हम जिद करके बैठे हुए हैं, हमें यहाँ तक जाना ही है। अगर एक बार हमें मालूम है कि वन इस टू थ्री या वन इस टू फोर पर हमें निकलना तो ठीक है, हम पहले ही निकल जाएंगे, यहाँ पर मिल चुका हमको। जैसे कि आज के ट्रेड में आप देखोगे तो ये वाला जो स्विंग था ना, हम यहाँ से अपना एग्जिट हो गए। हमें मालूम है कि मेन Target ये है, यहाँ तक प्राइस में प्रोबेबिलिटीज़ हैं कि यहाँ तक आ जाएगा, लेकिन फिर भी हम यहाँ से निकल गए। जैसे प्राइस इस वाली जगह पर आया ना, अपना ये वाला लेवल तोड़ करके नीचे आ जाएगा। हमें ये लग रहा था कि प्राइस इसी जगह से, क्योंकि जो हम निकले हैं वो five four zero point double five पर ही निकले हैं और टाइमिंग भी आपने देखी होगी एग्जैक्ट इसी इन कैंडल्स के पास से ही हमारी एग्जिट हुई है। तो बिल्कुल लास्ट तक हमने होल्ड किया और फिर एग्जिट मार दी। इस तरह से आप अपने टारगेट्स निकाल सकते हो। कोई भी आप स्टॉक उठा लो, जैसे बैंक ऑफ बड़ौदा है। बैंक ऑफ बड़ौदा में क्या है, ये अपना फर्स्ट स्विंग है, ये फर्स्ट स्विंग है। जस्ट आप इस स्विंग को मार्क करो। एग्जीक्यूशन के लिए हमने आपसे क्या बोला था कि जब प्राइस आपका ये वाला लेवल ब्रेक कर देता है, ये फर्स्ट स्विंग जिसको आपने मार्क किया है, अगर ये वाला लेवल ब्रेक हुआ तो नेक्स्ट Target पॉइंट्स कौन से होंगे इसके, ये वाले। तो देखिए मार्केट ने ब्रेकआउट दिखाया और सीधे प्राइस उसी जगह पर आया, पूरा Target आपको आपका दे दिया। और Retracement के लिए 0.5 या 0.6 का वेट कर Target निकालने के लिए बहुत अच्छा साधन होता है ये। एनटीपीसी है, एनटीपीसी के अंदर आप मॉर्निंग में पहला स्विंग मार्क कर लो, जैसे 325 ये 915 की कैंडल बन गई है ना। एक लेवल अगर आपका ब्रेक हो रहा है स्विंग्स के अकॉर्डिंग, एक लेवल अगर आपका ब्रेक हुआ ये वाला पॉइंट, तो इसके बाद में नेक्स्ट Target जो आपका बनेगा वो फिबोनाची का यूज़ करो एज अ Indicator. आपको अगर शौक है ना इंडिकेटर्स यूज़ करने का, फिबोनाची का यूज़ करो, थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लो इसके ऊपर। इतना बेहतरीन ये काम करता है, आप यकीन मानो कोई भी ट्रेड आपको एग्जीक्यूट करना है, आप यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट करो और Target निकालो, मिलेगा आपको Target. प्रैक्टिस करो इसके ऊपर। कोई भी डाउट आता है, कुछ क्वेश्चन होता है, एंट्री कहाँ पर करनी है, ये स्विंग्स हमने दो जगह बताई ना एंट्री करने की। इस स्विंग के बाद में आप चाहो तो एंट्री कर सकते हो, अदरवाइज जब प्राइस आपका 0.5, 0.6 यहाँ तक प्राइस अगर रिट्रेस होकर के, जैसे देखिए यहाँ भी नीचे गिर गया, ये नीचे आ गया, अपने बिल्कुल स्विंग के पास तक आ गया, रिजेक्शन है, फिर से प्राइस ऊपर, फिर से हम देख रहे हैं प्राइस इस जगह पर आ जाने के बाद में सपोर्ट ब्रेक करे, जैसे 0.6 का ये एरिया है ना, अब हमें मालूम है कि Retracement का जो एग्जैक्ट लेवल, एग्जैक्ट जोन है वो ये है।
अब इसके पास से हमें देखना है कि मार्केट क्या कर रही है। अगर हमें बाई करना है और इस जगह के पास से ही प्राइस अगर अपना रेजिस्टेंस ब्रेक करने लगे बार बार, आप समझ लो कि इंडिकेशंस मिल रहे हैं। हम चाहें तो इस स्विंग के नीचे से ही अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं और एग्जीक्यूशन से पहले ही, इस ब्रेकआउट होने के पहले ही हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। थोड़ा सा रिस्की रहता है लेकिन कर सकते हैं। तो ये दो पॉइंट्स बनते हैं स्टॉक्स में एंट्री लेने के, स्टॉक में हो या डेरिवेटिव्स में हो, किसी में भी इस पॉइंट से आप एंट्री लो और Target के लिए आप इन लेवल्स का यूज़ करो। ओके, सो थैंक्स एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने कल के ट्रेडिंग सेशन में। और ट्रेड करने के लिए स्टॉक्स जो हमें आपको देने भी थोड़ी देर में आपको वीडियो मिल जाएगा, सो वहाँ से आप लोग देख करके कल के लिए अपने स्टॉक्स निकाल के रख लो, उसके अंदर रीडिंग करो, एनालिसिस करो और कल ट्रेड करो। वीडियो अच्छा लगता है तो उसको लाइक कर देना, कमेंट करना। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। कई बार होता है कि हम वीडियोस अपलोड नहीं करते, तो जितने भी स्टॉक्स वगैरह होते हैं, हमने क्या ट्रेड किया, कितना क्या प्रॉफिट या लॉस जो भी रहा है, वो अपने TELEGRAM CHANNEL पर हम पोस्ट कर देते हैं। सो वहाँ से आप TELEGRAM CHANNEL भी ज्वाइन कर सकते हो। Thanks and we will meet again.